अस्सलाम वालेकुम, आज डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फरवरी और आज हम बात करने जा रहे हैं SALASAR TECHNO ENGINEERING LTD के DECEMBER के क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में। जी हाँ, DECEMBER का क्वार्टरली रिजल्ट रिसेंटली कंपनी ने अनाउंस किया और इस वीडियो में हम जानेंगे कि कंपनी ने अपने DECEMBER के क्वार्टरली रिजल्ट में कैसा परफॉर्म किया है। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, इस तरीके की रेगुलर वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूं, तो रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। SALASAR TECHNO ENGINEERING LTD 254 rupees पर ये कंपनी अभी ट्रेड कर रही है और आज की डेट में 16% का पॉजिटिव रिटर्न कंपनी ने दिखाया है। चार्ट पैटर्न पे अगर हम गौर करें तो एक हफ्ते के चार्ट पैटर्न में आप देख सकते हैं 2% का नेगेटिव ग्रोथ है। वहीं एक महीने का ग्राफ देखें तो 9% का नेगेटिव ग्रोथ है। एक साल की बात करें तो 18% का पॉजिटिव रिटर्न है। वहीं अगर हम 5 साल का ग्राफ उठाकर देखें तो 65% का पॉजिटिव रिटर्न है। मैक्सिमम में अगर हम जाएं तो मैक्सिमम में भी 65% का पॉजिटिव रिटर्न कंपनी ने दिखाया है। तो मटेरियल से रिलेटेड इंडस्ट्री को बिलोंग करती है, आयरन एंड स्टील का काम है। स्मॉल कैप कंपनी है, 622 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। स्टॉक 1184 पर रैंक कर रहा है। कंपनी प्रोफाइल की अगर हम बात करें तो कंपनी प्रोफाइल में आप देख सकते हैं SALASAR TECHNO dot com ये कंपनी की वेबसाइट है और मेनली कंपनी जो है telecommunication, power, renewable, smart city solution, poles और हैवी स्टील स्ट्रक्चर में अपनी जो सर्विस है वो प्रोवाइड करती है। यहाँ प्रोडक्ट अगर आप देखेंगे telecommunication, power, renewable, smart city. हम सबसे पहले अबाउट में देख लेते हैं कंपनी अबाउट में क्या है। तो यहाँ पर ओके, वहाँ पे नहीं दिख रहा है तो ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी प्रोफाइल में SALASAR TECHNO ENGINEERING is provider of steel solution in India. देखिए स्टील जो है ये कंपनी प्रोवाइड करती है स्टील सॉल्यूशन और साथ ही साथ it provide customise steel fabrication and infrastructure solution, telecommunication, tower और ट्रांसपोर्टेशन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टील प्रोवाइड करती है कंपनी इन सेक्टर्स में, चाहे वो टेलीकम्युनिकेशन हो, चाहे वो पावर हो, चाहे रिन्यूएबल हो, स्मार्ट सिटी सॉल्यूशन हो, पोल्स हो, हैवी स्टील स्ट्रक्चर्स हो। ठीक है, बात करें अगर वैल्यूएशन की तो सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 23.98 है, वहीं इस कंपनी का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है 20.98। वहीं सेक्टर का प्राइस टू बुक रेशियो 3.08 है, वहीं इस कंपनी का प्राइस टू बुक रेशियो 2.46 है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हैं प्रमोटर के पास है 69.7% की होल्डिंग, वहीं म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन और फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास है 0% की होल्डिंग, रिटेल के पास है 30.30% की होल्डिंग। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न है। अब अगर हम बात करें इनके रिजल्ट की तो अकॉर्डिंग टू स्क्रीनर डॉट इन SALASAR TECHNO ENGINEERING LTD का दिसंबर का हम क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, देन हम पॉजिटिव पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट देखेंगे, देन लास्ट में हम ओवरव्यू देखेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, कंप्लीट वीडियो देखिएगा पेशेंस के साथ, ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो क्वार्टरली रिजल्ट में सेल्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, फिर होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट, फिर लास्ट में होता है नेट प्रॉफिट। तो सबसे पहले हम देखेंगे सेल्स। सेल्स कंपनी का सितंबर के क्वार्टर में 189 करोड़ का था, जो कि दिसंबर क्वार्टर में कम होकर हो गया 171 करोड़ का। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 21 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम होकर हो गया है 15 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिसंबर के क्वार्टर में। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 10 करोड़ से नेट प्रॉफिट कम होकर हो गया है 6.15 करोड़ का। तो इस तरीके से देख सकते हैं सेल्स में भी कमी आई है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी आई है और फाइनली नेट प्रॉफिट में भी कंपनी को नुकसान देखने को मिला है। 6.15 करोड़ का कंपनी ने नेट प्रॉफिट बनाया है, ठीक है। तो कंपनी की कमी आई है थोड़ी सी, लेकिन रिजल्ट फिर भी आप कह सकते हैं कि अच्छा है। कंपनी नुकसान जो है नहीं दिखा रही है और आप कह सकते हैं पॉजिटिव में रिजल्ट है, रिजल्ट नेगेटिव में नहीं आ रहा है। बैलेंस शीट पर एक बार गौर कर लेते हैं। तो बैलेंस शीट में हम दो चीज़ देखेंगे, क्या इंपॉर्टेंट, रिजर्व और बोरोइंग, यानी कंपनी के पास कितना है और कंपनी ने कितना कर्ज लिया है। तो देखिए 238 करोड़ का इनके पास रिजर्व है और साथ ही साथ 207 करोड़ का इनके ऊपर कर्ज भी है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जितना कंपनी के पास रिजर्व है उतना ही कंपनी के ऊपर कर्ज भी है अप्रॉक्स। अब बात कर लेते हैं अगर इनके मार्केट कॉम्पिटिटर कौन है, तो मार्केट कॉम्पिटिटर कौन है इनके? इनके मार्केट कॉम्पिटिटर हैं Ratnamani metals, Shyam metallic, Apollo Tricoat, Godavari power और वेल्सपन कॉरपोरेशन, महाराष्ट्र सीमलेस, मिश्रा धातु निगम। तो ये इनके मार्केट कॉम्पिटिटर हैं अभी मार्केट में। पॉजिटिव पॉइंट और निगेटिव पॉइंट पे बात कर लेते हैं। तो पॉजिटिव पॉइंट क्या है, क्वार्टरली रिजल्ट कंपनी ने अच्छा एक्सपेक्ट किया था और दिया भी है। निगेटिव पॉइंट की बात करें तो डिविडेंड कंपनी ने अच्छा पे आउट नहीं किया है, 9% का जो है डिविडेंड कंपनी ने पे आउट किया है पिछले 3 सालों में, जो कि काफ़ी कम है। वहीं अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो 5% की शेयर होल्डिंग पैटर्न कम हुई है प्रमोटर की पिछले 3 सालों में। ओवरव्यू की बात कर लेते हैं। ओवरव्यू व्यू में अगर आप देखेंगे तो according to ticker tape dot in SALASAR TECHNO ENGINEERING LTD का ओवरव्यू में हम सबसे पहले फाइनेंशियल ट्रेंड देखेंगे। तो फाइनेंशियल ट्रेंड 2018 से अगर आप गौर करेंगे 496, अ, करोड़ का जो इनका रेवेन्यू था वो 606 करोड़ पे पहुंचा। वहीं अगर हम बात करें नेट प्रॉफिट की, 29 करोड़ से नेट प्रॉफिट सेम है और नेट प्रॉफिट अभी भी 29 करोड़ का ही है 2021 में भी। तो देख सकते हैं भारी गिरावट इनको देखने को मिली थी कब, 2020 में। कोरोना की वजह से अच्छा खासा इम्पैक्ट पड़ा था कंपनी पर। ओवरऑल आप देखेंगे तो एक स्टेबिलिटी तो दिखेगी, 2020 को अगर छोड़ दिया जाए तो एक स्टेबिलिटी आपको रेवेन्यू में भी दिखेगी और नेट प्रॉफिट में भी दिखेगी। इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो according to ticker tape dot in SALASAR TECHNO ENGINEERING LTD का इंट्रिंसिक वैल्यू अभी सही है। रिटर्न वर्सेस एफडी की बात करें तो एफडी से अच्छा रिटर्न इसने दिया है।
डिविडेंड अच्छा पे आउट नहीं करती कंपनी, एंट्री पॉइंट के लिहाज से स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में नहीं है और ना ही कोई रेड फ्लैग है फिलहाल इस कंपनी पर अभी तक। तो ये थी मेरी video SALASAR TECHNO ENGINEERING LTD के दिसंबर के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। वीडियो में मैंने पॉजिटिव पॉइंट भी बता दिया और निगेटिव पॉइंट भी बता दिया है, तो अभी आपको डिसाइड करना है कि आपको इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। थोड़ी सी भी अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया या फिर पहली बार अगर चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इन फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़, जय हिंद।